Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आप अपने फेस से पिगमेंटेशन को और Dark Spots को कैसे रिमूव कर सकते हैं। इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं एक Potato serum. Potato में anti ageing and exfoliation properties होती हैं। ये स्किन को ब्राइट करता है और wrinkles की प्रॉब्लम को भी दूर करता है। इस सीरम को बनाने के लिए मैंने एक बड़ा साइज़ का Potato लिया है। इसे मैंने पील कर लिया था और अब हम इसे ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो बिना पील करे भी आप इसका जूस निकाल सकते हैं। इसे छोटे-छोटे पीसेस में आप कट करें, उसके बाद ग्राइंड कर लें और फिर इसका जूस इजीली आप निकाल सकते हैं। Potato जूस के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। अगर आप रेगुलर इसे अपने स्किन केयर में यूज़ कर रहे हैं तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो कि जैसे कि सनटैन हो जाता है जब हम बहुत ज़्यादा धूप में निकलते हैं, तो उन सबसे आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। इसका जूस हमने निकाल लिया है। अब हम इसमें मिक्स करेंगे लेमन जूस। लेमन में हाई अमाउंट में विटामिन सी होता है जो कि स्किन को ब्राइट करने में हेल्प करता है। इसके अलावा जिन लोगों की स्किन ड्राई है उनकी स्किन को ये बहुत अच्छे से ट्रीट करता है। इसके बाद हम इसमें मिक्स करेंगे Aloe Vera Gel. आप किसी भी ब्रांड का Aloe Vera Gel ले सकते हैं और इसमें मिक्स कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप नेचुरल Aloe Vera Gel का भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप उसे यूज़ कर रहे हैं तो आपको इस सीरम को तीन से चार दिन बाद फिर से बनाना पड़ेगा क्योंकि ये तीन चार दिन में ख़राब हो जाता है। बट मुझे इसे थोड़ा सा लंबे टाइम तक यूज़ करना था तो इसलिए मैंने मार्केट का Aloe Vera Gel लिया है। इससे आप इसे एक से डेढ़ वीक तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए सीरम बनके हमारा रेडी हो गया है। अब हम इसे एक कंटेनर में स्टोर करके इसे रेफ्रिजरेटर में रख देंगे। अगर विंटर्स चल रहे हैं तो आपको फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये रूम टेम्परेचर पे भी बिल्कुल ठीक रहता है। इसे डेली अप्लाई करें और इसके बेस्ट रिजल्ट के लिए आप रात में सोने से पहले इसे अप्लाई करके सोएं, इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching.